नमस्कार दोस्तों सुप्रिम कोट का आज अहम फैसला आने वाला है फैसला ये कि क्या सुप्रिम कोट इन किर्शी कानुनों को होल्ड पर रख सकता है फैसला ये कि क्या सुप्रिम कोट आज एक कमेटी का एलान कर सकता है फैसला ये कि सुप्रिम कोट आज सरकार और किसान सुप्रीम कोट के उस सुझाओं का स्वागत्तों जरूर किया है। सुप्रिम कोट के रुख और रवये का स्वागत तो जरूर किया है लेकिन इस बात से साफ इंकार कर दिया कि सुप्रिम कोट के निर्देश पर अगर कोई कमिटी बनती है तो उस कमिटी का हिस्सा किसान संगठन होंगे किसान संगठनों की तरब से कल देर शाम एक प्रेस विग्यप्ति जारी करके कहा गया है कि हम सुप्रीम कोट के रुख और रवये का स्वागत करते हैं सुप्रीम कोट की चिंता जिस ढंग से सुप्रीम कोट ने चिंता जताई है किसानों की दशा को लेकर उसका हम स्वागत करते हैं लेकिन हम किसी भी सूरत में ऐसी किसी कमिटी का हिस्सा नहीं बनेगे मेरे पास वो प्रेस विग्यप्ति है चुकि बहुत सारे लोगों को पता नहीं होगी देर शाम साधे आठ वजे के आसपास किसान संगठनों की प्रेस विग्यप्ति आई मैं वो बताता हूँ और उसके बाद आज के अख़वारों में क्या ख़वरे हैं और क्या चिंताएं हैं किसान संगठनों की और क्यों इस तरह की कमिटी में किसान संगठर नहीं चामिल होना चाहते हैं और उसके बाद कि सुप्रिम कोर्ट का आज अहम फैसला आता है उसका मतलब क्या है तो सबसे पहले उस विग्यप्ती में किसान संगठर नहीं सुप्रिम कोर्ट में जो कल सुनवाई हुई दो घंटे तक पक्ष विपक्ष में जो दलीले चली जिससे अखवारों की सुर्खिया आज भड़ी पड़ी है उन दलीलों के बाद देर शाम बैठक के बाद किसान संग गठन कानूनों को होल्ड करने के सुप्रिम कोर्ट के सुझाओ का स्वागत करते हैं लेकिन किसान किसी कमिटी का हिस्सा नहीं बरेंगे सरकार का रवया सुप्रिम कोर्ट में भी कानून वापस नहीं लेने वाला ही था इसलिए साफ है कि सरकार उस कमिटी में भी कानूनों क कि वापसी पर सहमत नहीं होगी किसान संगठनों का कहना है कि हमारी लड़ाई कानूनों की वापसी को लेकर है और इसी मुद्दे पर लगातार नौ बैठके हो चुकी है दस भी बैठक की तारिख मुकरर है 15 जनवरी मैं इस नौ भी बैठक जब कहता हूं तो हम इस शाह से एक बैठक वी उसको जोड़ कर कहता हूं जब सरकार इस पर बात करने को ही नहीं तयार है कि हम कानून वापस लेंगे सिर्फ संगठनों का कहना है ऐसी किसी भी कमेटी का हिस्सा बनने का कोई मतलब नहीं उसी विग्यपती में कमेटी ने लिखा है हमने अपने कानूनी सलाकारो से बात की है और आम राय से फैसला किया है कि सुप्रिम कोट की तरफ से गठित समिती में हम शामिल नहीं होंगे आगे लिखा है हमारे वकीलों ने अदालत में कहा था कि सुनवाई अगले दिन भी जारी रहे अगले दिन मतलब आज सुनवाई कल हो रही थी ग्यारा आज है बा कि आज और सुनाए जाएगा तो किसान संगठनों का कहना है कि इस पर तर्क वितर्क दलीले होनी चाहिए थी किसानों का पक्ष भी रखा जाना चाहिए था लेकिन आज सिर्फ फैसले का दिन है हमें इससे निराशा हुई है हमारा पक्ष उस तरह से नहीं सुना गया यह बह सुप्रिम कोट ने इसलिए हम प्रेस रिलीज जारी कर रहें ताकि दुनिया को हमारा पक्ष पता चले किसान और उनके हम जैसे नुमाएंदे सुप्रिम कोट का शुक्रिया अदा करते हैं लेकिन उनका सुझाओ न मानने को मजबूर है एक तरह से कि हम आपकी सलाह नहीं मा कि इसमें कौन लोग हो सकते हैं यह पिछली सुनवाई जो हुई थी पिछली मतलब पिछली से भी पिछली पहली सुनवाई उस समय भी सुप्रिम कोट ने कहा था बलकि उस समय सुप्रिम कोट के सीजयाई ने अगर मुझे याद है तो यह भी कहा था कि क्या इसमें कृशी विशेशग्य हो सकते हैं, पीसाइनाद जैसे लोग हो सकते हैं, ये सारी चर्चा हुई थी, किसान संगठनों को लगता है कमीटी का स्वरूप क्या होगा, कौन होगे, क्या होगे, और उसके बाद कमीटी का अगर ये एजंडा ही नहीं है, कि इन कानूनों की वापसी पर वहा प्लिक इंट्रेस्ट में है, जबकि सरकार ये प्रॉपगेंडा फैला रही है, कि ये सिर्फ पंजाब का अंदोलन है, मैं प्रेस विग्यप्ती को पढ़ रहा हूँ, बीच में मेरे कमेंट है, जो आप समझ पा रहे होंगे, ये आंदोलन हर्याना, यूपी, रास्थान, ए इंदियन वाद मैंने बताया, अब सवाल उठता है कि अगर किसान संगठन, अगर किसान यूनियन, सुप्रिम कोट की तरफ से अगर किसी कमेटी का गठन होता है, और उस कमेटी में हिस्सेदारी से इंकार कर चुके हैं, तो फिर उस कमेटी का मतलब क्या है, एक बड़ा सव और कल शाम को इसलिए शायद, चुकि आज फैसला आने वाला था, इसलिए किसान संगठनों ने साढ़े आठ बजे शाम को ये प्रिस्वेगटी जारी करके दुनिया भर को बता दिया, कि हम किसी कमेटी का हिस्सा नहीं है, अब बात आती है कि यहां से बात क्या होगा, केश्टिकेट से बात की थी, उन्होंने भी कहा, बाकी किसान नेता भी करें, डॉक्टर दर्शन पाल, जो करांतिकारी किसान यूनिन के ध्यक्ष है, उनका भी बियान है, कि जब तक कारुन वापसी नहीं, तब तक घर वापसी नहीं, कल सुनवाई के दौरान, बहुत सारी के किसान प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन देश की बड़ी आवादी किसानों की या किसान संगटन, बहुत सारी किसान संगटन, इन कानूनों के पक्ष में, तब भी एक तरह से सुप्रीम कोट ने साप साप फटकार लगाते हुए कहा था कल सुप्रीम कोट ने, कि अब तक एक भी ऐसी अरजी नहीं आई, जो कहती हो कि ये कानून अच्छे है, इसके अलावा सुप्रीम कोट ने जो अहम बात कही, कि अगर जिस धंग से जो हालात बन रहे हैं, किसानों की खुदकुशी, आत्महत्या, बुजुर्ग महलाओं का होना, उसके बाद उनकी रन्नीती के तहद 26 जनवरी का एहलान, इन सब चिंताओं के मद्दे नजर, शायद सुप्रीम कोट का संकेत ये कहने का था, जिसमें कहा कि कल को कोई खून खराबा होगा, तो हमारे हाथ पर भी खून के छीटे पढ़ेंगे, और उसके जिम्मेदारी हम सब की होगी, इसलिए हम फैसला क कि इस फैसले से हमारा भाला नहीं हो रहा है, हम एक कमिटी के ट्रैप में अगर जाते हैं, और वो कमिटी फिर अनंतकाल तक उस मुद्दे पर भास ही नहीं करती है, जिस पर हम चाहते हैं, बाद फिर संसोदनों पर अठकती है, जो लगातार सरकार के साथ मैटकों में हो रह हूँ ताकि आपको बहुत सारे लोग जो अख़वार नहीं पढ़ते हैं, उन्हें भी पता चले किस अख़वार में क्या चपा है, धैनिक हिंदुस्तान नहीं रुकेगा, ये किसान नेता कह रहे हैं, हिंदुस्तान ने चार बॉक्स बना है, सकती, सवाल, संदेश, सलाह औ संकेत, क्या क्या कहा गया, अटर्नी जेनरल ने क्या कहा, और कैसे फटकार लगी, सरकार की नुमायदगी करने वाले सॉलिसिटर जेनरल को, क्या आप हमें ये धलील मत दीजिए, लेक्चर मत दीजिए, हमने काफी व्क्त दे दिया आपको, और उसके बाद अदालत ने जो चिंतावेक्त की है कि इस साथ में ये भी कहा कि किसान प्रदर्शन जारी रख सकते बहुत हम बात कल सुप्रिम कोट ने ये भी कही थी अदालत किसी को यह कहने का मौका नहीं देना चाहती कि उसने विरोध के सुर्थ दबा दिये लेकिन बात वही है कि ये सलाह की बुजूर् बच्चे ठंड में क्यों है उन्हें घर भेज दिया जाए तो ये हिंदुस्तान में जो चार बॉक्स है मैं बॉक्स यहां लगा दे रहा हूँ चुकि अच्छे धंग से ग्राफिकल दैनिक हिंदुस्तान ने च्छापा है लेकिन सरकार को फटकार में बहुत बातें कही सु सुप्रिम कोट करने जा रहा है वो किसके लिए फाइदे मन है क्या सरकार जो मुश्किल में है उस मुश्किल से सरकार निकलेगी या किसान नेता जो मांग कर रहे या जिन मुद्दों को लेकर जिन मांगों को लेकर आंदोलन कर रहे उसका समाधान निकलेगा किसान नेताओ करते हैं तो ढाक के पाद फिर वही होंगे हम आर तालिस दिन बाद यहां पहुंचे उसके पिर पता नहीं कहा होंगे इस तरह की आशंका है किसान नेताओं ने जो बाचीत में छिट-पुट मीडिया से बाचीत की है उससे पता चला अब हो यह रहा है दोस्तो कल की फटकार कल की बाद सुप्रीम कोट के अगर बिट्विन दे लाइंज पढ़ने की कोशिश करें तो सुप्रीम कोट किसानों की स्थिती और किसान नेताओं की जो मांग है उसको लेकर चिंतित जरूर दिखता है लेकिन उनकी चिंता जब उनका फैसला होगा सुप्रीम कोट का उस फैसल बता रहें तब सुप्रिम कोट के सी जी जी ने तो कहा ही कि हमारे सामने अभी तक कोई ऐसा नहीं आया और उसके बाद ये भी कहा कि हम समझ नहीं पा रहे हैं कि आप समस्या का हिस्सा है या समाधान का किसानों से गंभीरता से बात करनी चाहिए उनका भरोसा जीतना चाहिए और साथ में ये कि आपको हम पर भरोसा हो या नहों हम सुप्रिम कोट है हम अपना काम करेंगे हरीश सालवे ने जब ये कहने की कोशिस की जो साड़क पर किसानों को हटाने के पक्ष में अदालत में दलील दे रहते हैं कि अगर कोट रोक लगाना चाहता है तो सिर्फ कानून के विवादित हिस्सों पर रोक लगाए तब चीप जेस्टिस ने कहा पूरे कानून पर रोक लगाएंगे फिर कि आगरह किया था अब इसके बाद आगे की बाद दोस्तों हुआ ये कि अभी भी किसानों के आंदोलन के दौरान आज कितनी ठंड है इसकी कल्पना शायद अगर अब दिल्ली में नहीं हैं तो नहीं कार पाएंगे सिहरिन वाली ठंड ठंडी हवाएं और जहां मैं हूँ कुछ दूर यहां गाजीपूर बॉर्डर पर बैठे हैं यूपी के उत्राखंड के अलग-अलग इलाकों से आएक किसान और ऐसे दिल्ली के सिमाँ पर और इन ठंडी हवाओं के बीच बुजूर्ग बच्चे सब बैठें कल मैंने कुछ बुजूर्गों से बात की थी राकेश्ट कैट के साथ कि अगर सरकार पहले अपील कर चुकी अब सुप्रिम कोट के सीजे आई कहते हैं कि चीप जस्टिस ऑफ इंडिया की बुजूर्ग ने कहा हम नहीं जाएंगे अब सवाल उठता है नहीं जाएंगे उसके बाद आज का फैसला और इसमीच ये है दोस्तों कि भासकर में ही पहले पन्ने पर ख़बर है कि टिक्री बॉर्डर पर पंजाब के एक और किसान की मौत हुई है और पंजाब के लुडे के पास जहर खालिया बहाल गड़ के अस्पताल में उनकी हालत गंभीर बनी हुए अब तक साथ से जादा किसानों की अलग अलग बजहों से मौते हो चुकी है किसी ने जहर खाली किसी ने अपनी जान देने की किसी तरह से कोशिस की कोई बच गया कोई हाथते का शिकार कहीं कोई चिंता नहीं उल्टे इन किसानों को देश विरोधी खलिस्तानी चीनी पाकिस्तानी ना जाने क्या क्या कहने की कोशिस साजिस में कहूँगा और इन्हें डिस्क्रेडिट करने की कोशिस और मुहिम में कहूँगा ये लगातार सरकार के पक्षकारों की तरफ से सरक सरकार की तमाम दलिलों के बाद कि इन्हों से साड़क से हटा दिया जाए इन्हें आंधोलन इनका खत्म कराया जाए ऐसी मंचा को सुप्रिम कोट ने एक तरह से कारिज किया लेकिन क्या सुप्रिम कोट इन्हें जगह बदलने को कह सकता है यह एक सवाल है आज के फैसलिंग कल हुआ ये भी है जो Times of India ने आज खबर छापी है कि कल जिस पर बिग इंबरेस्मेंट सुप्रीम कोट में कहा है दिल्ली पुलिस ने कि अगर 26 जनवरी को जैसे किसानों ने एलान किया है उस तरह से ट्रेक्टर मार्च किया दिल्ली में दाकिल हुए किसी भी सड़क पर किसी भी तरह से तो ये इंबरेस्मेंट होगा सरकार के लिए और जो कंतंतर दिवस की गौरवशाली परमपरा है उस परमपरा पर चोट पहुचेगी ये कहकर सुप्रीम कोट में अरजी दी है हो सकता है इसकी सुनवाई हो दिल्ली पुलिस के जॉइन कमिशनर जस्पाल सिंग की तरब से सुप्रीम कोट में अरजी दाखिल की गई है जिसमें क अगर किसान ट्रैक्टर रैली करेंगे तो इतने बड़े समारों की गरिमा पर चोट पहुंचेगी देश के सामने भी इंबरस्मेंट की स्थिति पैदा होगी इसलिए इन्हें रोका जाए दूसरी तरफ राकेश टिकैत गुर्णाम चडुनी और जो दर्शन पाल तमाम जो कि करेंगे और यह मार्ची सरकार के लिए सबसे बड़ा सरदर्द है हो सकता है सुप्रिम कोट आज इस बारे में कोई फैसला करें कल ये भी हुआ कि किसान आंदोलन की तरफ से प्रेस कांफेंस करके कुछ जानकारी दी गए जो उसी उनी बातों को दोहराया गया कि 13 जनवरी क निकलेंगे और राजभवनों का घेराव करेंगे अलग-अलग राज्यों में और 26 जनवरी के लिए तैयारी और तेज की जाएगी कमिटी बना कर हर घर से 26 जनवरी के आंदोलन में शामिल होने की अपील करेंगे तो इस तरह के किसान आंदोलन जिस ढंक से किसान यूनियन अपने अंदोलन को तेज करने की अपील कर रहा है रनिती बना रहा है वो सरकार में उसकी बेचे नहीं है और शायद सरकार उमीद कर रही है कि सुप्रिम कोट का कोई ऐसा फैसला सरकार के पक्ष में है जिससे किसान रनितिक तोर पर ये सब चीजे ना कर पाएं तो देखना है क्या फैसला आता इस बीच हुआ ये कि खटर की रैली करणाल में नहीं होने दी गई आपने देखा होगा बहुत सारे किसानों ने मंच पर तोर फोर की हैलिपैड को नुकसान पहुंचाया वहां शोर हंगामा सब कुछ किया करणाल के उस गाउं में जहां खटर रैली करन थे वो उनकी मौझूदगी भी खटर को रैली करने लाइक माहौल बनाने में खटर काम्याब नहीं रहे और इसलिए खटर को लौटना पड़े हुआ ये कि उसके बाद गुर्णाम चड़ूनी जो किसान नेता है उनके खिलाफ और करीब करीब साथ सो लोगों के खिलाफ ए जिम्मेदारी ली है और कहा हाँ हमने खटर साब को रैली करने से रोका भाजपा ने कहा था किसान अंदोलन को तोड़ने के लिए साथ सो रैलियां की जाएगी तो हम ऐसी रैलियों का विरोध करेंगे ये गुर्णाम चड़ूनी का बयान है ऐसी बहुत सारी खबरे हैं हर्याना के मुख्यमंतरी मनहोराल कट्र दिल्ली पहुच रहे हमिशाह से मुलाकात है हर्याना बीजेपी के कुछ और नेता होंगे हर्याना में नब्बे सीटों की विधान सवावें 40 बीजेपी हैं 10 जेजेपी है साथ निरदलिये हैं जिसमें 5 सरकार को समर्थन दे रहे है चालीस दस पत्चास और पांच पचपन पचपन विधायकों का समर्था ने कहा जा रहा है जेजेपी के विधायकों पर किसानों का जबरदस दबाव है निर्दलिय विधायक भी चिंतन मनन कर रहे है बीजेपी के विधायकों में बेचैनी है क्योंकि बीजेपी विधायकों क मुक्यमंत्री के कारिक्रम केसान नहीं होने दे रहे दुश्यन चौटाला ने दिल्ली में अपने बिधायकों की बैठक बुलाई है एक्सप्रेस के मताबिक पहले पने पर एक्सप्रेस में है एक्सप्रेस के मताबिक अपने फार्म हाउस पर बैठक बुलाई है उनकी राय उनका रुख जानना चाते और उसके बाद अमिश्चा से इनकी मुलाकात होगी क्योंकि ये बेचैनी केंदर में है कि हर्याना में क्या इस्थति है अब ये देखना होगा कि क्या दुश्चन चौटाला किसी दबाव में आते अभी तक ऐसा नहीं लग रहा है किलाल के पौत्र अभय चौटाले ने सोंबार को विधानसवा स्पीकर को इमेल के जरिये विधानसवा सदस्ता से इस्तिफा भेजी बेजा लेकिन दिल्चस्प यह है इसमें उन्होंनों लिखा किर्शी कानूनों को 26 जन्वरी तक केंदर वापस नहीं लेता तो मेरे पत्र को इस्तिफा समझा जाए अब यह साफ है कि कंडिशनल इस्तिफा नहीं होता है तो मुझे लगता यह भी एक राजनिती है कि उन्होंने भेज दिया कि अगर 26 जन्वरी तक वापस नहीं तो मेरा इस्तिफा लो उन्हें पता है कि यह इस्तिफा नामा नहीं है इसे सुईकार नहीं किया जा सकता लेकि पी के बिधायक इन सब पर भी सरकार समर्थक बिधायकों पर दबाव पर रहा है इसी को समझने आखने के लिए दिल्ली में आज हमिशा से इनकी बैठ के हैं फिलाल सुप्रिम कोट के फैसले का इंतजार रहेगा दोस्तों और मुलकात होगे किसानों के बीच कुछ और मुद् चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे फेस्बुक पेज को लाइक नहीं किया है तो ये दोनों काम करिए मुझे भी अच्छा लगेगा आप तक खबरें भी पहुंचेगी नमस्कार